हेलो प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास इलेवेंथ बुक का, वितान बुक का चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है राजस्थान की रजत बूंदे। तो यहाँ पे जो लेखक है यानी अनुपम मिश्र जी हैं, वो हमें ये बताने वो हमें ये बताना चाहते हैं कि राजस्थान में किस प्रकार का माहौल होता है और वहाँ पर पानी पानी को प्राप्त करने के लिए कौन कौन सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। तो चलिए आइए इसे पढ़ते हैं और इसे अच्छे से डिटेल में समझते हैं। उससे पहले आपसे एक निवेदन है कि इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, तभी आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आएगा और आप एग्जाम्स में अच्छा से अच्छा मार्क स्कोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं पहले आपको कुछ बेसिक से शुरुआत करता हूँ। देखिए, पहले तो यहाँ पे हमें ये बताया गया है कि राजस्थान में पानी लेने के लिए कुआँ नहीं, कुइयाँ खोदी जाती है। अब जो कुइयाँ होती है वो स्त्रीलिंग होती है और जो कुआँ होता है वो पुल्लिंग होता है। और जो कुइयाँ होती है वो पतील और यानी जो पतली होती है और काफ़ी लंबी होती है, काफ़ी नीचे तक जाती है। और जो कुइयाँ होती है उसे सिर्फ एक आप कह सकते हैं छोटे फावड़े से खोदी जाती है। तो वो छोटा फावड़ा नहीं होता असल में, असल में वो बसौली होता है और वो छोटे फावड़े के जैसा होता है, इसलिए मैंने इसे छोटा फावड़ा कहा। तो उस छोटे फावड़े से एक ही व्यक्ति उस कुएँ को खोदता है और वो तब तक खुदाई करता रहता है जब तक उसे एक प्रकार का पत्थर न मिले, और उस पत्थर का नाम है खड़िया पत्थर। काफ़ी ध्यान देने वाली बात है क्योंकि जो खड़िया पत्थर होता है वहीं तक वो जो चेलवांजी होता है, चेलवांजी वो व्यक्ति होते हैं जो उसे खोदते हैं उस कुइयाँ को। तो जो चेलवांजी होता है वो तब तक उसे खोदता रहता है जब तक उसे खड़िया पत्थर न प्राप्त हो। यानी कि जो खड़िया पत्थर होती है उसकी एक लेयर होती है। राजस्थान में अगर आप काफ़ी अंदर तक खोदेंगे तो आपको एक पत्थरों की लेयर मिलेगी जिसका नाम, उस पत्थर का वहाँ का नाम है खड़िया पत्थर। तो काफ़ी अच्छा भी नाम है। तो यहाँ पे अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि कुइयाँ और कुआँ में अंतर क्या होता है। तो जो कुइयाँ होती है उसका जो डायमीटर होता है, यानी कि उसका जो रेडियस और डायमीटर होता है वो काफ़ी कम होता है कुआँ के मुकाबले में, वो काफ़ी पतली होती है और जो कुआँ होता है वो काफ़ी लंबा होता है। तो इन सब के बारे में मैं आपको डिटेल से बीच में अभी बताऊंगा। तो यहाँ पर हमें लेखक शुरुआत में ये बताते हैं कि वो जो चेलवांजी है वो पसीने से लथपथ है और अभी वहाँ पर छोटे फावड़े से खुदाई कर रहा है। तो वो खुदाई करते करते अंदर तक पहुँच जाता है और जिस दिन वो खड़िया पत्थर को प्राप्त कर लेता है उस दिन वहाँ पर उत्सव का माहौल हो जाता है और सभी लोग काफ़ी खुश हो जाते हैं। और इसी के साथ साथ वहाँ पर जो चेलवांजी होता है उसे भी दावत दी जाती है और उसे भी उस पार्टी में या फिर आप कह सकते हो उस दावत में शामिल किया जाता है और अपना जो अन्न होता है वो भी लोग उसे देते हैं, यानी कि उसे एक परिवार की तरह मानते हैं और उसकी देखभाल यानी चेलवांजी की देखभाल एक परिवार की तरह ही करते हैं। लेकिन आजकल के समाज में, आजकल के समाज में, आजकल के परिवेश में ये सब नहीं रहा। आज ये इन सभी चीज़ों का अंत हो चुका है। आज के दिन में क्या करते हैं, पैसे दिया, काम हुआ, उसे भगा दिए या फिर कहते हैं अब जाइए। तो आजकल ये सब नहीं रहा, लेकिन पहले के ज़माने में कुइयाँ मिलती थी तो लोग उत्सव मनाते थे, काफ़ी दावत देते थे। तो कुइयाँ कुइयाँ से उन लोगों को फ़ायदा ये होता था कि पानी मिलता है और जो कुइयाँ होती है उसके बारे में यहाँ पे हमें लेखक टोटली बताते हैं। साथ ही में ये भी बताते हैं कि जो कुइयाँ होती है उसमें मात्र दो से तीन घड़ा पर डे पानी निकलता है, यानी ज़्यादा पानी पर डे में नहीं निकलता है। और जो कुइयाँ होती है उसे खोदने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है और टाइम कभी कभी एक महीने लग जाते हैं। तो ये उस पर डिपेंड करता है कि जो पत्थर होता है, यानी जो खड़िया पत्थर होता है वो कब मिले, तो इन्हीं सब चीज़ों पे डिपेंड करता है। तो कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि तीन ही हफ्ते में मिल जाए, कभी कभी पाँच हफ्ते या फिर कभी कभी एक महीने, तो इतने टाइम में भी मिलता है। और अगर इसमें दो व्यक्ति काम करते हैं तो अच्छे से हो जाता है, मतलब जल्दी ही कुइयाँ खोदी जा सकती, पर इसमें सिर्फ एक ही व्यक्ति काम करता है, इसीलिए उसे काफ़ी ज़्यादा समय लगता है, वो भी छोटे फावड़े से, तब तो और ज़्यादा समय लगता है। और इसके साथ साथ अब बात आती है कि उसमें जो चेलवांजी है वो जाता तो है पर निकलता कैसे है। तो वहाँ पे वो पहले ही अपने लिए एक व्यवस्था कर लेता है, यानी कि जो कुइयाँ होती है ना उसके बीच में होल बना लेता है कुछ कुछ दूरी पे, ताकि एक होल में पैर रखे, एक होल को हाथ से पकड़े और ऐसे ऐसे करके चढ़ जाए, जैसा कि आप लोग फिगर नंबर टू में देख ही सकते हैं। तो इसके बाद हम हमसे लेखक ये भी बताते हैं कि जो कुइयाँ होती है उसमें जो पानी होता है वो तो ना ही तो भूजल का होता है ना ही बरसात का पानी होता है। वो तो पानी जो रिस रिस कर आता है, जो नमी की वजह से पानी आता है, उसमें वो पानी जमा होता है, इसीलिए ना उसमें ज़्यादा टाइम लगता है पानी जमा होने में। और उसे उसका जो डायमीटर होता है वो छोटा क्यों होता है, मैं इसके बारे में बताता हूँ। देखिए, अगर कुइयाँ का डायमीटर बड़ा होगा तब क्या होगा, इवापोरेशन ज़्यादा होगा और दो तीन घड़ा दो तीन घड़ा तो दूर की बात, तब तो हमें कुछ नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि आधा दिन तो बीतेगा नहीं वहाँ पे, दोपहर में कितनी कड़क धूप होती है आप लोग जानते ही होंगे। तो मतलब कि वहाँ पे इतनी कड़क धूप में सारा पानी ही इवापोरेट हो जाएगा, वो सब तो वाष्प बन के उड़ जाएगा ना, तो क्या बचेगा, कुछ पानी ही नहीं बचेगा। और दूसरी बात ये भी कि अगर उसका डायमीटर हम लोग काफ़ी बड़ा रख रहे हैं तो अगर मान लीजिए पानी छोटे, अगर आप एक घड़े को एक घड़ा पानी एक छोटी सी बाल्टी में या फिर मग में रख रहे हैं, वो ज़्यादा उसमें वो अच्छे से आ जाएगा, या फिर अगर आप उसे एक पूरे तालाब में फैला देंगे तब आपको ज़्यादा मिलेगा। आपको अंतर समझ में आ रहा है ना? अरे अगर तालाब में फैला रहेगा तो सब तो पानी सूख जाएगा और हमें मिलेगा कुछ नहीं। और अगर एक छोटे से घड़े में या फिर अगर एक छोटे से होल में अगर हम रखें तो हमें पानी प्राप्त हो सकता है। इसीलिए वहाँ पर ऐसे या फिर पतली पतली बनाया जाता है और इसीलिए भी पतली बनाया जाता है ताकि उसे ढक दिया जा सके और जो पानी वाष्प हो रहा है उसकी भी संख्या काफ़ी कम हो सके, क्योंकि ढका जाएगा तो अंदर गर्मी नहीं जा पाएगी, गर्मी नहीं जाएगी तो आप समझ ही सकते हैं वाष्प वहाँ पर नहीं होगा। तो ये सब कुछ कारण थे जिसकी वजह से जो कुइयाँ होती है वो पतली बनाई जाती है। तो उम्मीद है आपको यहाँ तक बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब लेखक आगे बढ़ते हुए हमें पानी के प्रकार के बारे में बताते हैं, तो ध्यान सुनिएगा। पानी के तीन प्रकार होते हैं। पहला पालर पानी, ये एक इस प्रकार का पानी होता है जो बरसात का होता है, यानी ऊपर से पानी आया और ज़मीन पे वो पानी तैर रहा है या फिर इधर से उधर जा रहा है, मूवमेंट दे रहा है, तो इस प्रकार के पानी को पालर पानी बोलते हैं। और दूसरा पानी होता है पाताल पानी। तो जो पाताल पानी होता है वो ज़मीन के अंदर का पानी होता है, यानी कि भूजल। तो इसके बाद जो अगला पानी आता है वो होता है रेजाड़ी पानी। यही देखिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये एक ऐसा पानी होता है जो बरसात की सतह से, यानी बरसात की सतह जो पानी तैर रहा होता है वो काफ़ी ज़मीन में भी तो जाएगा, तो ज़मीन में तो चला जाता है लेकिन पाताल से ऊपर रहता है, यानी बीच में अटका हुआ पानी को हम रेजाड़ी पानी कहते हैं। और यही वो पानी होता है जो हमें कुइयों में प्राप्त होता है। तो इसीलिए हमें लेखक इस पानी पानी के प्रकार के बारे में भी बताते हैं ताकि हम और अच्छी तरीके से समझ सकें। इसके बाद लेखक हमें ये भी बताते हैं कि जो कुइयों का पानी था वो किस तरह से निकाला जाता है। वो एक रस्सी लेकर के और उस रस्सी में एक छोटी सी बाल्टी लेकर के, जिसे गांव में, हर गांव में अलग अलग प्रकार का नाम दिया जाता है, तो उसी पानी उसी बाल्टी को लेकर के उसी में से पानी भर के निकाला जाता है। तो जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि दो से तीन घड़े मुश्किल से पानी वहाँ पर मिल जाते थे, यानी प्राप्त हो जाते थे। तो अगर भाई भारी जनसंख्या है तब दो से तीन घड़े तो बहुत कम है। तो इसके लिए भी वहाँ के लोगों ने काफ़ी उपाय सोचा है। तो वहाँ के लोगों ने।
हर घर में या फिर हर जगह जगह पर कुइयाँ खोदी है, लेकिन वहाँ की जो पंचायत होती है वो इस बात की भी इजाज़त नहीं देती है कि आप हर जगह कुइयाँ खोदें। क्यों? क्योंकि अगर मान लीजिए एक कुईं यहाँ पे है, उसके बगल में ही दूसरी कुईं है, तो इससे क्या घाटा होगा? अरे भाई, अब यहाँ पे दो से तीन घड़े पानी आने वाले थे, अब मान लीजिए यहाँ पे आए।
उसका हाफ पानी यानी कि एक घड़ा और आधा घड़ा। तो इस सबसे यही प्रतीत होता है कि अगर मान लीजिए एक कुएँ के बगल में काफ़ी लोग वहाँ पे कहें नहीं हम भी बनाएँगे, नहीं हम भी बनाएँगे, नहीं हम अपना पर्सनल बनाएँगे, तो इस तरह से क्या होगा कि सबके कुएँ में थोड़ा थोड़ा पानी जाएगा और जब थोड़ा थोड़ा पानी जाएगा तो वो पानी तो उतना वाष्प ही हो जाएगा, यानी कुछ परसेंट पानी वाष्प होगा और बाल्टी से निकलने के योग्य भी नहीं होगा, क्योंकि पानी के लेयर जब ज़्यादा ऊपर तक रहेगी तभी वो पानी आसानी से निकल सकता है। अगर पानी मान लीजिए कि अगर पानी सिर्फ आपके एक हाथ तक, यानी कि आपका जो एक हाथ होता है उतने ऊपर तक है और आप उसमें एक बाल्टी डालकर अगर पानी निकालना चाहें तो वो नहीं निकल सकता है। तो इसीलिए यहाँ पे लेखक हमें ये भी बता रहे हैं कि वहाँ पे जो कुइयाँ होती हैं वो ज़्यादा नज़दीक नज़दीक नहीं बनाई जाती हैं, नहीं तो किसी को कुछ भी नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि पानी विभाजित हो जाएगा, इसीलिए किसी को कुछ भी नहीं मिलेगा। और साथ ही में लेखक हमें ये भी बताते हैं कि जो कुइयाँ होती है उसके आसपास काफ़ी साफ़ सफाई भी रखी जाती है और उसे काफ़ी ज़्यादा कवच भी दिया जाता है। जैसे कि एक खीप नाम की घास होती है, उससे भी उस कुएँ को ढका जाता है और इन सभी प्रकार की उस कुएँ की साफ़ और सुथरा रखा जाता है। और कभी कभी तो ये भी होता है कि कुइयों में पानी निकालने के लिए लकड़ी के लट्ठे का भी प्रयोग किया जाता है। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको यह चैप्टर बहुत ही अच्छी तरीके से समझ आया होगा। तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को करें लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा करें शेयर। सो थैंक यू. जय हिंद, जय भारत। Keep supporting.